Hello friends, welcome back to my channel and good morning. ये है सुबह का टाइम और मैं स्टार्ट कर रही हूँ अपने किचन से व्लॉग को। और यहाँ मेरा ब्रेकफास्ट वगैरह सब हो चुका है और हस्बैंड जो है सुबह ही सब्ज़ी लेकर आए थे, तो मैं सबसे पहले उसको सेपरेट कर लूँगी क्योंकि वो थैली में है तो वो गलने भी शुरू हो जाते हैं, हल्के से भी गीले होते हैं तो। तो मैं इनको सिर्फ अलग-अलग रख रही हूँ, मैं वॉश नहीं करूँगी क्योंकि अभी सिंक में काफ़ी सारे बर्तन पड़े हैं, तो मैं बाद में इनको क्लीन करूँगी। उससे पहले मैं इसको एक बड़े से टब के अंदर रख दूँगी, अलग से रखे रहेंगे तो ये मैं बाद में वॉश कर दूँगी क्योंकि अभी तक मेरी हेल्पर नहीं आई है। और मैं अपना काम जो है पहले ही स्टार्ट कर देती हूँ उनके आने से पहले, जो भी मुझे साफ़ सफाई करनी होती है। तो सबसे पहले जो है ना, मेरी जो साफ़ सफाई स्टार्ट होती है वो किचन से ही होती है। मैं स्टार्ट किचन से ही करती हूँ, जैसे कि मेरा एक बार किचन क्लीन हो जाता है तो किचन से ही कई बारी वो बर्तन पहले कर देती हैं। तो देखिए मैंने ना यहाँ चाय की जो पत्ती है वो निकाल के रखी है। इससे फ़ायदा ये होता है कि देखिए जो हेल्पर आती हैं ना, जब वो बर्तनों को साफ़ करती हैं तो बाय चांस गलती से भी पानी के ज़रिए वो बह के पूरा सिंक में चला जाता है, उधर ब्लॉकेज वगैरह हो जाती है। तो मैं ना हमेशा जो चाय की पत्ती वगैरह है वो खुद ही छलनी में लेके छान के अलग फेंक देती हूँ। देन किचन को साफ़ करने के बाद मैं आ गई थी अपने बेडरूम में, तो मैं यहाँ करूँगी अपने फ़ैन को क्लीन। तो मैं ना हर रूम के जो फ़ैन है जब क्लीन करती हूँ तो वन बाय वन करती हूँ, मीन्स कि आज ये किया है तो नेक्स्ट डे मैं दूसरे रूम का फ़ैन क्लीन कर दूँगी। तो देखिए यहाँ एक चीज़ है, एक टिप है, अगर आप अपने फ़ैन को क्लीन करते हैं तो क्या करते हैं, सारा डस्ट सूखे कपड़े से सब कुछ नीचे गिरता है, बहुत ज़्यादा धूल मिट्टी हो जाती है, कई बारी बेड पे भी गिरता है। बट अगर हम यहाँ पे दोनों ही कपड़े गीले लेंगे, जी हाँ मैंने यहाँ पे दो कपड़े लिए हैं जिसमें दोनों ही गीले हैं, और गीले कपड़े में क्या है, मैं दो सारी पंखुड़ियों के ना बारी-बारी जो धूल है वो कपड़े में ले लूँगी और उसको फोल्ड कर दूँगी। फोल्ड करने के बाद फिर दूसरे पंखुड़ी को क्लीन करूँगी। इससे जब सारी धूल मेरे कपड़े में आ जाएगी तो मैं हल्का-फुल्का ही नीचे झाड़ती हूँ और दूसरे कपड़े से जो मैंने दूसरा कपड़ा है जो गीला लिया है फिर उससे साफ़ करूँगी। तो उससे ये मेरा पंखा बिल्कुल चमक जाता है और कोई धूल उतनी उस पर बचती नहीं है। और इसके है ना पूरा नीचे अगर बिस्तर पर भी देखेंगे तो कोई धूल नहीं मिलेगी। और इस जिस तरीके से मैं वन बाय वन बेडरूम के जो फ़ैन है क्लीन करती हूँ तो पूरे घर के जो पंखे हैं वो साफ़ रहते हैं।
तो ये मैं अभी देखिए इसको साफ़ करने के बाद है ना, इसको एक बार चलाना होता है। एक बार अगर हम इसे चला देते हैं तो हल्का फुल्का भी जो बचता है वो भी यह है कि पता चल जाता है कि मतलब आप कभी ऐसा हो कि झाड़ू लगाने के बाद फिर फ़ैन ऑन करें तो पता चला कि सारा और बचा कुचा डस्ट भी नीचे गिर रहा है। तो उससे बेटर है कि पहले इसे चला लो, अगर कुछ रहता भी है तो वो नीचे गिर जाएगा और झाड़ू में से निकल जाएगा। तो देखिए मैं दिखाती हूँ कि नीचे सिर्फ कुछ ही धूल के कण पड़े हुए हैं, इससे ज़्यादा कोई धूल मिट्टी इधर-उधर नहीं गिरती है। तो बस उसके बाद मैं कर लूँगी अपनी बेडशीट को चेंज, क्योंकि इसे मैंने काफ़ी दिन हो गए इसको चेंज नहीं किया था। कुछ ना कुछ वॉश होता है ना तो फिर नहीं हो पाता है। तो उसके बाद मैं अपने जो है बेडरूम की डस्टिंग वगैरह कर लूँगी और ये डस्टिंग मैं सिर्फ इतना तक करती हूँ और डेली कुछ ना कुछ मतलब डस्टिंग के लिए कर लेती हूँ। धूल मिट्टी अगर हम डेली हटाते हैं तो उतना ज़्यादा नहीं आता है और बहुत इजी रहता है घर को अच्छी तरीके से साफ़ रखने का ये तरीका बहुत सही रहता है कि आप अगर आपके पास बहुत ज़्यादा टाइम नहीं है तो आप थोड़ी-थोड़ी चीज़ों को डेली ले लीजिए, पूरे घर का अगर आप डस्टिंग नहीं कर सकते हैं तो। तो बस मैं यहाँ उसके बाद कर दूँगी अपनी बेडशीट चेंज। और अगर जैसे बेडशीट है ना, सबसे बड़ा रोल रहता है हमारे बेडरूम का। जैसे ही बेडशीट चेंज होती है, बेड साफ़ हो जाता है तो पूरा रूम जो है ना क्लीन लगता है। तो देन देखिए मेरा तो भाई थोड़ी देर के लिए क्लीन लगता है, उसके बाद बिल्कुल वैसा ही हो जाता है जैसा इसको क्लीन करने से पहले था। तो क्योंकि बच्चे, मुझे अपने बेटे को पूरा ये रूम क्लीन करने के बाद ना यहाँ बिठाना पड़ता है, चाहे वो टॉयज़ लेके बैठे। तो उसके बाद मैं आ गई थी अपने दूसरे रूम में। तो इधर की भी मैं जो है बेडशीट झाड़ दूंगी, बट इधर की बहुत ज़्यादा गंदी नहीं होती है। और अभी एक साइड का जब मैं बेडशीट चेंज करती हूँ तो दोनों एक साथ नहीं करती हूँ, क्योंकि अभी मुझे है ना ब्लैंकेट वगैरह भी वॉश करने हैं और सिर्फ उतने ही स्पेस में मुझे ड्राई करने होते हैं, तो मैं बहुत ज़्यादा नहीं लेती हूँ कपड़ों को। तो मैं इसको सिर्फ ऐसे ही बिछा दूँगी और ये बहुत कम गंदी होती है वैसे इस साइड की। तो वन बाय वन मेरा बेडरूम भी क्लीन हो जाएगा और देन उसके बाद जब दोनों रूम क्लीन हो जाते हैं उसके बाद मैं जाती हूँ लिविंग रूम में, वहाँ के रूम को क्लीन करती हूँ। और मेरी जो हेल्पर आती हैं उनके आने से पहले मैं अपने घर को साफ़ कर लेती हूँ, जिससे कि देखिए उनका भी टाइम इन सब चीज़ों में ख़राब बिल्कुल ना हो, क्योंकि उन्हें भी दूसरे घर जाना होता है cleaning के लिए। तो मैं कोशिश करती हूँ कि उनका जो काम है या झाड़ू या पोछा मेरे किसी काम की वजह से उनको रुकना ना पड़े, क्योंकि शायद हम यहाँ थोड़ा सा भी लेट करेंगे तो वो दूसरे घर में बहुत लेट पहुँचेंगे। तो मुझे भी अच्छा नहीं लगेगा कि दूसरे लोग ये सवाल करें कि आप लेट क्यों आए हैं। तो एक काम की वजह से दूसरे के घर में डांट पड़े या ऐसा कुछ हो, कोई भी गुस्सा होता है कि जब लेट हो जाते हैं, ज़्यादा लेट हो जाते हैं तो। तो मैं कोशिश करती हूँ कि उनके आने से पहले हाँ, मेरा घर जो है, जो मेरे साइड से काम है वो कंप्लीट हो जाए। तो यहाँ देखिए आज मैं उनकी हेल्प से है ना अपने घर को क्लीन करूँगी और यहाँ पर भी मैं उनके आने से पहले बहुत सारी चीज़ें पहले ही क्लीन कर लेती हूँ और साथ में मैं लगती भी हूँ क्योंकि उनका झाड़ू वगैरह है तो मुझे कहाँ से झाड़ू लगवाना है, निकलवाना है कूड़ा, तो वो मैं साथ के साथ करवा देती हूँ। और ये काम ना सिर्फ मेरा वीकेंड वाले दिन ही हो सकता है क्योंकि मैं और दिन साथ में लग के बिल्कुल काम नहीं करवाती हूँ और अलग से मैं उनको कभी नहीं बोलती हूँ कि आप ये काम अभी कर दो। काम करवाने के लिए मैं खुद भी लगती हूँ और अच्छा रहता है अगर आप खुद भी साथ में काम करवाइए, अगर आप शरीर बिल्कुल ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है तो। तो देखिए जैसे मैंने आपको बोला था कि मेरा रूम थोड़ी देर के लिए क्लीन रहता है और यहाँ मैं जैसे ही उसको उठा के रखने लगी थी तो फिर से उसने कर दिया कि नहीं वो अभी खेलेगा और डब्बे वगैरह सब कुछ कर दिया उसने और थैली मैंने छुपाने की कोशिश की बट वो देख लिया था। तो यहाँ मैं सोच रही थी ये सब कुछ हटा के है ना थोड़ा अपना जो है अ, कपड़े वगैरह फ़ोल्ड कर दूँगी या रख दूँगी, बट ऐसा नहीं करने दे रहा है क्योंकि इधर काफ़ी सारे टॉयज़ पड़े हुए हैं। तो मैं फ़िलहाल ऐसे ही कपड़े इधर रख दूँगी जिससे कि मैं उसको बाद में फ़ोल्ड करूँ, क्योंकि बिना कपड़ों के फ़ोल्ड किए घर अभी भी बहुत गंदा लगता है, इधर उधर कपड़े पड़े रहते हैं। और जो बाहर भी कपड़े पड़े हैं मैं उनको भी ले आऊँगी और साथ में जो मुझे प्रेस के लिए कपड़े डालने होते हैं मैं उसको भी अलग कर लूँगी, जिससे कि थोड़ा-सा जो है कम दिखे कपड़े, क्योंकि बहुत ज़्यादा कपड़े हो जाते हैं फ़ोल्ड करने के लिए। तो देखिए मैं आपको बता रही थी कि जो झाड़ू वगैरह है इधर मैं दी को बिल्कुल उनका हाथ रुकने नहीं देती हूँ। साथ में सोफ़े वगैरह खिसकाना करना, जहाँ भी मुझे अपना काम करवाना होता है मैं वहाँ से उनकी हेल्प करती हुई जाती हूँ। इससे देखिए होता यह है कि उनको तो काम करना ही है, साथ में अगर आप भी लग के करते हैं तो आपकी इच्छा से भी काम होता है और साथ में उनका भी जो उनको जल्दी करके जाना होता है तो वो भी हो जाता है। साथ में हेल्प करवाने से काफ़ी सारी चीज़ें हैं दोनों तरफ से सॉल्व हो जाती हैं, आपका घर आपके हिसाब से क्लीन हो जाता है। अगर आप उनके भरोसे छोड़ते हैं तो कई बार लगता है कि उन्होंने ऐसे क्लीन नहीं किया या ऐसे नहीं किया, तो बेटर है कि उनके साथ लग के मैं ये पूरा घर है जो है साफ़ करवा लूँ। सोफ़े हटवा के मैं जब खुद के पास मेरे पास टाइम होता है मैं तभी बोलती हूँ, तभी करती हूँ। आई I mean mean, मैं मैं खुद ही ये सारा सोफ़ा खिसका के करवाती हूँ, क्योंकि इसके अंदर ना तो झाड़ू अच्छे से जाती है और पोंछा भी नहीं जाता है एक्चुअली, तो वो मुझे पूरा खिसका के करना पड़ता है। और उसके साथ साथ मैं जो सोफ़े के पीछे डस्ट आ जाती है ना तो वो भी मैं कपड़े से साफ़ करती हुई जा रही हूँ। तो यहाँ पे जो पीछे सोफ़े हैं ना, ये थोड़ा सा वैसा कुशन वाले हैं, तो इसमें डस्ट भी है ना चिपक जाती है, तो वो भी मैं कपड़े से ना हटा दूँगी, क्योंकि फिर जब सोफ़ा साफ़ नहीं है तो फिर वो नीचे से झाड़ू पोंछा लगेगा तो फिर वो उतना अच्छा साफ़ नहीं दिखता है। तो बस मैं ये साथ में इनके हेल्प से मैं ये सारी चीज़ें कर लेती हूँ। सोफ़ा ना काफ़ी हल्का है तो बहुत आराम से खिसक जाता है, बहुत सही तरीके से, लेकिन पर वही है कि है ना मैं अपने हिसाब से मैं इसको खिसका लेती हूँ। तो देखिए जैसे मैंने अभी सोफ़ा जो है पोंछा करा था ना, तो उससे थोड़ी सी डस्ट नीचे आ गई है। तो कुछ काम ऐसे होते हैं कि आपको खुद भी करना पड़ता है, आप कंप्लीट हेल्पर पे है ना डिपेंड नहीं हो सकते हो, क्योंकि देखिए उनका काम है वो करके चले जाएंगे ना, तो साथ में अच्छा रहता है कि आप भी करवाइए। तो वो भी दी भी बहुत मन से साफ़ सफाई करती हैं, कभी ऐसा नहीं होता है कि आ, मैंने उनके भरोसे छोड़ दिया तो वो ऐसे ही करके चली जाए, वो बहुत सही ढंग से काम करती हैं। बट ये है कि अगर खुद लगते हैं तभी उनका मन होता है उसको अच्छे से साफ़ करने का। मैं टाइम उनका नहीं लगाना चाहती हूँ, या मैं कभी ऐसा होता है कि उनसे पूछ लेती हूँ अगर आपके पास टाइम है तो अलग से कुछ करवाने के लिए, अदरवाइज़ मैं साथ में लग के बहुत कुछ काम करवा लेती हूँ। तो दोनों मिलके हम अच्छे से सफाई कर लेते हैं। तो देन उसके बाद मेरा जो सोफ़े के नीचे का साइड है कंप्लीट अच्छे से क्लीन हो गया था, और उसके बाद ही मैं अपने जो है कवर लगा रही हूँ। कवर मैं चेंज अभी नहीं कर रही हूँ क्योंकि ऑलरेडी बहुत सारे कपड़े हो चुके हैं, तो मैं इकट्ठे ऐसे नहीं करती हूँ कि मेरे वॉशिंग एरिया में पड़ा रहे। तो देन उसके बाद टीवी के नीचे वाली जो रैक है आप देख रहे हैं, ये भी इसके अंदर भी पोंछा नहीं जाता है, इसको खिसकाना पड़ता है। जब मैं खुद क्लीन करती थी तो मैं ये कर लिया करती थी एक दिन एक छोड़ के, क्योंकि मेरे पास टाइम होता था और ये बहुत बड़ी ऐसी चीज़ नहीं है, बहुत झाड़ू लगाते लगाते खिसका दिया। और जो मैं स्टिक से पोंछा लगाती थी, जो मोप वैसा आता है स्टिक वाला, तो उससे भी आराम से हो जाता था। बट बाकी ऐसा है कि इसके अंदर आप हाथ डाल के पोंछा नहीं लगा सकते, उसको खिसकाना पड़ता है। और मैं ये हेल्प ना सिर्फ छुट्टी वाले दिन ही करवा सकती हूँ, नहीं तो बच्चों का बच्चों के साथ ये सब थोड़ा सा कम रहता है, पॉसिबल नहीं है इतना कि मैं साथ में लग के करवाऊँ। और इस तरीके से क्या है ना, देखिए घर भी अच्छे से साफ़ हो गया और भले ही जो गंदे का गंदा पार्ट रहता है ना वो दिखाई नहीं देता, लेकिन आपको फ़ील होता है कि यहाँ बहुत ज़्यादा गंदगी है। और क्योंकि मेरे यहाँ दो सोफ़े हैं, एक हाउस ओनर का है, एक मेरा है, तो ये मुझे मैनेज करना बहुत मुश्किल हो जाता है, जगह भी काफ़ी कम हो जाती है। तो ये सारी चीज़ें हटवा के मैंने सब कुछ अच्छे से क्लीन करवा लिया है। और क्योंकि अभी फेस्टिवल टाइम है तो देखिए उनको भी बहुत सारी जगह है ना, बहुत सारे लोग क्लीन करवाएंगे, तो साथ में मैंने अपना भी घर जो है क्लीन कर लिया है। और अभी मुझे बहुत सारी चीज़ें क्लीन करनी है, मैं वन बाय वन क्लीन करूँगी और आप लोगों के साथ शेयर भी करती जाऊँगी कि मैं कैसे अपने घर को साफ़ रखती हूँ, कैसे करती हूँ मैं काम। और यहाँ देखिए मेरे कपड़े पड़े हैं जिसे मुझे फ़ोल्ड भी करना है, तो अब मैं सिर्फ मेरे पास यही एक काम है कि मैं पहले इन्हें फ़ोल्ड करके रखूँगी, अदरवाइज़ कपड़े का भी एक बहुत बड़ा गठली इकट्ठी हो जाती है। तो यहाँ मैंने अपने कपड़े फ़ोल्ड कर दिए हैं, देन मैं उसको रख दूँगी और देन उसके बाद ही मैं बच्चों को नहलाने के लिए ले जाती हूँ। तो यहाँ मेरा घर साफ़ हो चुका है, झाड़ू पोछा सब लग चुका है। झाड़ू पोछा लगने के बाद ही मैं सारे मैट्स बिछाती हूँ। और बस यहाँ तक था मेरा ये व्लॉग। पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक कर देना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.